CityLive, a platform to sharing your thoughts.
Citylive dialogue पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार राहुल देव हैं, इनसे बात करेंगे। राहुल जी, देश में इस तरह का एक माहौल है कि संक्रमण का दौर पत्रकारिता के लिए कहा जा सकता है। दो भागों में जिस बटा हुआ है, राष्ट्रवादी, राष्ट्र विरोधी। क्या कहेंगे, कैसे journalist को इसमें अपनी दिशा चुननी चाहिए?
ये गढ़ा हुआ झूठ, बेमतलब विभाजन है, इसका कोई मतलब नहीं है। केवल इससे देश बंटता है, लोग बंटते हैं या पत्रकारिता कर लें तो पत्रकारिता की बिरादरी बंटती है। मैं नहीं मानता कि इस देश के पत्रकार या कोई भी भारत का पत्रकार राष्ट्र विरोधी है। अगर कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी ऐसे आतंकवादी, देश विरोधी संगठन के उसके उसके से जुड़े हुए हैं और पत्रकारिता की आड़ में कुछ और कर रहे हैं तो उनकी बात दूसरी है। उनकी जांच होनी चाहिए, उनको पूरा, उनको सज़ा होनी चाहिए, उनको बाहर आ, मतलब लोगों को पता चलना उन, चाहिए उनके बारे में। तो हम राष्ट्र विरोधी का मतलब है कि गद्दारी, राष्ट्र विरोधी का मतलब है कि राष्ट्र के विरुद्ध सोच समझ कर काम करना। समस्या ये है कि जब हम सिर्फ अपनी ही सोच को राष्ट्रहित में मानते हैं और अपने से अलग सोच को या हमसे विरोधी सोच भी है तो वो राष्ट्र विरोधी हो गई, ये बहुत आश्चर्यजनक और दुर्भाग्यपूर्ण बात है। लेकिन ये दुख है मुझे कि इस तरह का विभाजन एक बन रहा है। ये इसलिए भी बन रहा है कि इससे पहले अब तक जो एक बौद्धिक विमर्श इस देश में रहा है और जो प्रभुत्व, बौद्धिक प्रभुत्व जिस विचारधारा का रहा है, उसने आज जो राष्ट्रवादी विचारधारा कहलाती है, जो अपने को कहते हैं, उनको भी एक तरह से किनारे करने में, उपेक्षित करने में, प्रताड़ित करने में और बौद्धिक एक एक कोने में ढकेलने की बहुत कोशिशें की हैं और उनको अपनी तरह से राष्ट्र विरोधी और भारत विरोधी और समाज विरोधी करार दिया। अब आप चाहे किसी को सांप्रदायिक कहें, किसी को आप धार्मिक वो कहें, तो संप्रदाय, संप्रदायवाद, धार्मिकता, धर्म, संस्कृति, ये सारी चीज़ें, समाज, ये सारी चीज़ें एक दूसरे से मिली जुली हैं। कभी भी कोई ऐसा बिल्कुल स्पष्ट सीधा विभाजन हम समाज में नहीं कर सकते और न सत्य की ऐसी परिभाषा किसी के पास है जो जिस पर कसौटी की तरह आपने कसा और किसी को उस पर फैसला दे दिया। तो जब जहाँ जहाँ वैचारिक अस्पृश्यता और वैचारिक, मैं कहता हूँ संवादहीनता होती है और निर्णय लेना शुरू कर दिया जाता है, और जब हम लोग निर्णय लेने लगते हैं, फैसले देने लगते हैं कि फलां ऐसा है, ये विचारधारा ऐसी है, तब ये होता है। और ये आज जो हम देख रहे हैं उसकी प्रतिक्रिया है।
सामान्यतः पत्रकारिता में हम लोग ये पढ़ते हैं शुरुआत में, और आप जैसे वरिष्ठ लोगों से, पत्रकारों से जानते हैं, सीखते हैं कि पत्रकारिता का काम होता है कि जैसे सरकार या सिस्टम है उसके जो गलत काम है, गलत फैसले हैं, उनकी आलोचना करना, सही फैसलों का सही प्रचार प्रसार करना, लोगों तक पहुंचाना, लोगों को भी जागरूक करना। लेकिन अब एक सिस्टम ये हो गया है कि कोई भी अखबार या चैनल है, या तो वो सरकार के साथ है तो वो पूरी तरह से साथ है, उसमें आलोचना के लिए कोई जगह नहीं है, या फिर विरोध में है तो हर काम का विरोध किया जाए। ये पूर्वाग्रह मीडिया के अंदर आ गया है। आप क्या सोचते हैं?
ठीक कह रहे हैं आप, ऐसा हो गया है। ये बहुत <clears throat> दुर्भाग्यपूर्ण है देश के लिए भी और पत्रकारिता के लिए भी। हमारा काम जो हो रहा है, चीज़ें जैसी हैं वैसी बताना और लोगों को, लोगों के सामने लाना है। <clears throat> जो ठीक है उसको ठीक बताना या दिखाना, जो गलत है उसको उस रूप में सामने रखना, और इस तरह से रखना कि फैसला लोग खुद करें। हमारा काम फैसले सुनाना सुनाना नहीं है दरअसल, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो। ये ठीक है कि हम जब काम हमारा ऐसा है कि उसमें एक अपनी सोच तो बनानी पड़ती है, एक दृष्टि आपकी होती है जो जिससे आप जिन तथ्यों को सामने रखते हैं वो भी प्रभावित होते हैं। लेकिन कोशिश हमारी ये होनी चाहिए कि हम उनको यथासंभव अलग रखें, चीज़ों को उनकी संपूर्णता में समझें और उनको वैसे सामने रखें। तो कोई भी चीज़ ना तो पूरी तरह बुरी होती है, ना पूरी तरह अच्छी होती है, ना मतलब सफ़ेद काला साफ साफ जीवन में नहीं होता, समाज में भी नहीं होता, देश में भी चीज़ें मिली जुली होती हैं। कई बार मिली जुलेपन को हम पचा नहीं पाते और हम चाहते हैं कि चीज़ें ऐसी ना हों, बिल्कुल साफ सुथरी और दो टूक हों, तो दो टूक कुछ होता नहीं है, बहुत मुश्किल है।
एक दिलचस्प चीज़ जो इन दिनों में टीवी चैनल्स में ख़ासतौर से नज़र आ रही है कि वो मंदी को नकार रहे हैं उनके चैनल्स में कि मंदी नहीं है, सरकार का विरोध नहीं किया जाना चाहिए इस मुद्दे पर, लेकिन कटौती कर रहे हैं, इंटरनली वो लोगों को हटा रहे हैं यहाँ से, तो एक विरोधाभास है। तो इसको भी लेकर क्योंकि किस तरह से जो मीडिया संस्थान है वो एक उन्होंने खुद को अपनी सरकार के साथ इस तरह से एक सीमा में बांध लिया कि उसके खिलाफ आप बात नहीं कर सकते।
कई कई जगह ये दिखता है, सारा मैं नहीं समझता कि सारा मीडिया ऐसा कर रहा है, सारे चैनल या सारे अखबार ऐसा कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी लोग कर रहे हैं, कुछ लोग कर रहे हैं।
तो जहाँ जानबूझकर सच्चाई को छुपाने की कोशिश है वो तो गलत है ही, और अर्थव्यवस्था के सामने संकट है, ये भी बिल्कुल सच है, इससे इनकार हो ही नहीं सकता। गंभीर संकट है, आंकड़े प्रमाणित कर रहे हैं, और इससे इनकार करना और एक बहुत बढ़िया गुलाबी सी तस्वीर पेश करना मैं नहीं समझता कि हमारा काम है। जिन क्षेत्रों में, सेक्टरों में अच्छा काम हो रहा है, प्रगति हो रही है, उनको भी सामने लाना चाहिए। ऐसा नहीं कि सब पूरी अर्थव्यवस्था एकदम नष्ट हो गई है, ध्वस्त हो गई है, कहीं कुछ आशा की किरण नहीं है या कुछ सकारात्मक नहीं हो रहा, हो रहा है तो उसको भी सामने लाएं। और जिन क्षेत्रों में ये देखिए, अर्थव्यवस्था सेक्टर्स में चलती है, सेक्टरों में, और सारे सेक्टर एक दूसरे से जुड़े भी होते हैं अंततः एक पूरा समग्र अर्थव्यवस्था में, और एक दूसरे से थोड़ा अलग भी होते हैं और एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं। तो अब ऑटोमोबाइल सेक्टर है, उसके अभी देखिए कि अलग-अलग अर्थशास्त्री और समाज में जो उद्योगपति हैं उस उद्योग से जुड़े हुए हैं, वही लोग अलग-अलग तरह की बातें बता रहे हैं, उसके अलग-अलग तरह के कारण बता रहे हैं। तो अर्थव्यवस्था एक बड़ी जटिल चीज़ है जो देश के भीतर और बाहर दोनों की स्थितियों और दोनों में बदलती हुई परिस्थितियों से प्रभावित होती है। तो सरल कारण हम नहीं ढूंढ सकते, ना तो प्रगति के, उन्नति के, ना समस्या के और संकट के।
CityLive, a platform to sharing your thoughts.
ये भी है कि सरकार की अगर सीधी आपसे मैं ये जानना भी चाहूँ कि मंदी और इस तरह की आर्थिक जो आ, मुश्किलें हैं देश के सामने, उसको छुपाया जा रहा है पाकिस्तान या दूसरी तरह की बातें करके कहीं ना कहीं ध्यान को बटाया जा रहा है, देश का ध्यान उसकी ओर ना आ जाए, मीडिया का भी ध्यान उसकी ओर ना जाए। क्या इस तरह के प्रयास हो रहे हैं?
कई बार लगता है ऐसा कि हम मतलब कितना भारत पाकिस्तान करेंगे, क्या उससे बड़ा कोई पूरे देश में हफ्तों तक मुद्दा नहीं होता। हर रोज़ लगभग बहुत सारे चैनलों में हमें वो वो बहस में दिखता है। देखो, एक देश की बहुत बड़ी और भी दूसरी समस्याएं भी हैं और देश में बहुत कुछ अच्छा भी हो रहा है, तो उस पर बहस नहीं होती। लेकिन उसका चूंकि हम और आप मीडिया में हैं तो उसका एक दूसरा पक्ष भी है जो समझना चाहिए। अभी देश में <clears throat> मानस जनमानस ऐसा हो गया है कि वो, और हमेशा से शायद था, कि वो भावनात्मक मुद्दों पर ज़्यादा उद्वेलित होता है, वो उससे ज़्यादा उनसे जुड़ता है। अर्थव्यवस्था से हम प्रभावित होते हैं, उसके बावजूद उसको समझना एक जटिल चीज़ है, वो सबके बस का नहीं, या और जो जो जटिल मुद्दे होते हैं। लेकिन ये हिंदू मुसलमान वाला, मंदिर मस्जिद वाला, भारत पाकिस्तान वाला, ये सारे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और इससे लोगों की भावनाएं बहुत गहराई से जुड़ी हैं। एक तरफ मुसलमानों की जुड़ी हैं, दूसरी तरफ हिंदू की जुड़ी हैं। तो इन पर जब हम बहस करते हैं तो ज़्यादा बड़ी संख्या में दर्शक आते हैं। बहुत सीधा सा ये समीकरण है, एक पहली बार नहीं हो रहा, नहीं
ये सफल फार्मूला है।
तो दर, बिना दर्शकों के आप जानते हैं कि आपके दर्शक नहीं होंगे तो आप चलेंगे कैसे? तो जो दर्शकों के कारण मतलब जी जीना ही संभव नहीं होगा टीवी का, अगर उसके पास दर्शक ना हो, अखबार के पास पाठक ना हो, तो वो जिएगा कैसे? और होड़ इतनी ज़्यादा है कि कोई स्वस्थ विकल्प लेकर कुछ बेहतर करने की गुंजाइश बहुत कम हो गई है। उसके लिए वो जोखिम है उसमें, और सीधा-सीधा आर्थिक जोखिम है। तो जोखिम से सब बचना चाहते हैं और आज का सचमुच कठिन समय ऐसा है जो जोखिम उठाने का है नहीं। तो चैनलों को ये समझ में आ गया है और सबको सब तुरंत दिखता ही है, आप भी जानते हैं इसको, कि उत्तेजक उत्तेजक उत्तेजना फैलाने वाले भावनात्मक मुद्दे, तीखे मुद्दे, ये लोगों को ज़्यादा आकर्षित करते हैं। लोगों का कि स्वाद भी ऐसा हो गया है कि अब उनको खिचड़ी नहीं पसंद आती लोगों को, बच्चों को ही देख लीजिए, वो हमको भी, हम भी कुछ नया नया स्वाद चाहते हैं, चटखारा चाहते हैं, कुछ चटखारे लेना चाहते हैं।
लेकिन कई बार बच्चों को हम दवाई भी देते हैं, कड़वी होती है, डांट के भी देते हैं, क्योंकि उनके लिए स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी होती है।
बिल्कुल
तो हमारे देश के लिए, समाज के लिए अगर ऐसी चीज़ें भी आप आदत डालें धीरे धीरे कि आप उस चीज़ की वजह सही दिशा में ये मीडिया, क्या मीडिया की जिम्मेदारी नहीं है?
निश्चय ही है, बिल्कुल। हमारी तो बिल, सबसे प्राथमिक जिम्मेदारी यही है कि हम जनमानस को, जनरुचि को और जन संवेदनाओं और जन भावनाओं को भी संयमित रखें, बनाने में मदद करें, संतुलित रखें, सम्यक रखें और उनको बहकने ना दें, बहकने से बचाएं समाज को। ये हमारी प्राथमिक जिम्मेदारी है, क्योंकि देश हित और समाज हित हमारी प्राथमिक जिम्मेदारी है, यही हमारा धर्म है। तो अपने को धर्म और जो अपनी मजबूरी है इसके बीच में एक संतुलन साधना, यही पत्रकारिता का कौशल है, यही पत्रकारिता की चुनौती है। क्योंकि ये दोनों ज़रूरतें हैं। आप बहुत अच्छा कार्यक्रम करें, आप बहुत ही सुंदर लिखें, जो शायद मान लें कि विश्व का सबसे सुंदर, सबसे महत्वपूर्ण, गंभीर विश्लेषण आप दिखा रहे हों, लेकिन उसको देखने वाला ना हो तो क्या करेंगे? और आपके सामने आप देखिए होता क्या है, बहुत सारे, कम से कम तीन चैनल ऐसे हैं, मैं हिंदी चैनलों की बात कर रहा हूँ, ये भारतीय चैनलों की, जो गंभीर, गैर सनसनीखेज, शांति के साथ, चिंतन के साथ सामग्री देते हैं, लोकसभा टीवी, राज्यसभा टीवी, दूरदर्शन। अब उनको आप सरकारी कह लें वो एक अलग प्रश्न है, लेकिन उसमें मुद्दों पर भी जो भी बहस होती है वो एक अच्छे तरीके से होती है। वहाँ शोर शराबा, गाली गलौज नहीं होती, गर्मा गर्मी नहीं होती, एक सभ्य संवाद होता है। उससे आप चाहें, दर्शक चाहे तो उससे एक अच्छा अच्छी समझ हासिल कर सकता है। उसी समय बाकी एक दर्जन चैनलों पर बिल्कुल युद्ध चल रहा होता है। तो दर्शकों के सामने ये विकल्प है ना कि भाई वो युद्ध को छोड़ें, उस विभाजक उस उस सामग्री को छोड़ें, चैनल को छोड़ें और इसको देखें। क्यों नहीं देखते? इसका जवाब कौन देगा?
अब मैं राहुल देव से यदि कश्मीर के मामलों पर फ़िलहाल जो हालात उस पर बातचीत अगर ना की जाए तो शायद ये बातचीत अधूरी रहेगी, क्योंकि एक सफलता सरकार को इसमें बड़ी मिली है कि पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अलग थलग कर दिया है। इसके साथ ही ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो देश की कूटनीतिक सफलता मिली है, लेकिन साथ ही अब कश्मीर में कितनी बड़ी चुनौती है और जब सुप्रीम कोर्ट ने भी अब कहा है कि जल्दी से जल्दी हालातों को ठीक किया जाए, तो आप क्या देख रहे हैं आगे सरकार का कदम क्या हुआ, क्या होना चाहिए और आगे कश्मीर का क्या आप ये परिस्थितियां हैं, कहाँ लेकर जाएंगे?
देखिए, मैंने तो शुरू में ही इस बात के लिए आ, सरकार की प्रशंसा की थी, समर्थन किया था इस कदम का कि एक लंबे समय से सत्तर साल से एक अनिश्चितता कश्मीर को लेकर चली आ रही थी। वहाँ के लोगों के दिमाग में एक प्रश्न चिन्ह था, भारत, शेष भारत के दिमाग में एक प्रश्न चिन्ह था, और संविधान में ही आप देखें तो वो जो पूरा प्रावधान है तीन सौ सत्तर का, वो अस्थायी प्रावधान था, स्थायी नहीं था। लेकिन वो अस्थायी ही स्थायी हो गया और एक मान लिया था लोगों ने कि भाई ये ऐसा ही रहेगा। मुझे भी ये लगता था, मैं भी मान चुका था कि अब इसका ये ऐसे ही चलने वाला है, एक अशांत रहेगा कश्मीर, ऊंच नीच होती रहेगी, लेकिन वो सुलझने वाला नहीं है। तो एक झटके में उस अनिश्चितता को, उसकी स्थिति, स्टेटस को लेकर अनिश्चितता को समाप्त कर दिया गया है। और कमाल देखिए ये है कि न केवल शेष देश ने इसका इसका स्वागत किया है, दुनिया ने भी इसका स्वागत किया है। कहीं कोई हंगामा नहीं हुआ, अभी लोग ये नहीं कह रहे, कोई भी बड़ा प्रमुख देश ये नहीं कह रहा कि ये बहुत अनैतिक या गलत हुआ है काम। जो दुनिया कह रही है और जो हम भी कह रहे हैं कि वहाँ पर अब वहाँ के कश्मीर के नागरिकों को शांति से और बिल्कुल सामान्य तरीके से अपना जीवन जीने की के हालात मिलने चाहिए, वो जी सकें।
और अगर कहीं मानवाधिकार अधिकारों का हनन हुआ है, मानवाधिकारों का, तो उसका तुरंत, क्योंकि ये ये दुनिया भर में होता है, बल का प्रयोग होता है जहाँ, वहाँ समस्याएं होती हैं, तो जहाँ भी हो उसकी जांच हो और उसको रोका जाए उस और दंडित किया जाए लोगों को, ये ये बिल्कुल स्पष्ट मेरी अपेक्षा है, सरकार से अपेक्षा।
ऐसा भी लग रहा है कि एक चिंगारी है जो राख के नीचे दबी हुई है। अगर जब आप वहाँ से सुरक्षा इंतजामात थोड़े कम करेंगे, फोर्सेस को हटाएंगे, तो प्रॉब्लम बड़ी हो सकती है।
बिल्कुल होगी, बहुत उसकी स्पष्ट संभावना है। इसीलिए सरकार चाह कर भी मैं समझता हूँ उन बंदिशों को हटा नहीं पा रही है, हटाती है उसको दोबारा फिर लगानी पड़ जाती हैं, क्योंकि हम जानते हैं जिन जहाँ एक पूरे समाज को, वहाँ के युवा वर्ग को बहुत बड़ी संख्या में आदत हो गई है हर बात पर सड़क पर उतर आने की, पथराव करने की, तोड़फोड़ करने की, आग लगाने की, सुरक्षा बलों पर हमले करने की। सुरक्षा वहाँ सैनिक कितने मारे गए हैं आज तक, सैकड़ों की संख्या में मारे गए हैं, सिर्फ नागरिक ही थोड़ी मारे गए हैं, हमारे सैनिक भी मारे गए हैं, हमारे सुरक्षा बल वाले लोग भी मारे गए हैं। तो जहाँ ये एक सामान्य व्यवहार पिछले कम से कम 20 साल से एक सामान्य दैनिक व्यवहार बन गया हो, वहाँ पर इतनी बड़ी बात हो जाए, वो लोग सब चुपचाप शांत होकर उसको मन से स्वीकार कर लेंगे, ये तो अपेक्षा ही नहीं है, हो ही नहीं सकता। तो लेकिन स्थिति बिगड़े नहीं और ज़्यादा ना बिगड़े और धीरे धीरे चीज़ें सामान्य हों, क्योंकि चीज़ें धीरे धीरे ही सामान्य होती हैं। उसके लिए ये बंदिशें की ज़रूरत पहले तो थी ही, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब सरकार पर ये दबाव बढ़ रहा बढ़ रहा है, बढ़ना चाहिए कि वो संवाद एक बार उन लोगों से बातचीत करना शुरू करे, उन पे मरहम लगाए, उनको उनको ये मनवाए, उनको ये महसूस कराए कि वो ये देश, ये सरकार भी और राज्य, भारत राज्य जो है वो उनको प्यार करता है, वो उनको पूरी तरह अपना मानता है।
CityLIVE डायलॉग के लिए B.K Sharma.
CityLIVE, a platform to sharing your thoughts.